कि नमस्कार मैं विकास आप सभी को अपने यूटूब चैनल पर स्वागत करते हैं दोस्तों यह इससे राइटिंग है जिसमें हम वेमेन इंपावर्मेंट पर जो है इस पर डिसकस करेंगे और आप लोग इतना ही लिखना है इतना हम बता रहे हैं इसी के प्रोक्स में आपको लिखना इसी तरह से जैसे अभी हम लिख्या हुआ है टोटल जो है आपका फूल माक्स मिलने का संभावना रहेगा अगर इस तरह से अगर आप लिखते हैं तो ठीक है तो अब आप लोग देखिए इसको कैसे कैसे दूसरा चाहिए दोस्तों क्वाल कॉंटेंट पर ध्यान लिखने के लिए सबसे पहले हम लोग हम यहां पर इंट्रो इतना लिखे हूंगा है फिर जो है बीच में आपको बड़ी होता है बड़ी यानि उसको प्रक्ट भी सकते हैं वह है फिर उसके बाद में आपको अबरॉल जो एक कंक्लूजन उसको कह सकते हैं वह है ठीक है और आपको एक्जाम में जब भी लिखना है मुश्किल से 1500 से 200 के अपको लिखना है वैसे हो सकता है देखिए पिछला बार में जो था वह देट सो में था या अगर उससे में थोरा से अगर एडवांस करता है तो 200 में हो सकता है तो मोटा मोटी आपके पास टाइम बहुत कम है त करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों है कि सबसे पहले इसका इंत्रो लिखेंगे वेम इंपार्मेंट का वा का वाइनखाईंस तो आपका हुला कर दिया है थे ऑंडेलाइन कर दिया है प्रचाइब तो यह जैसे जैसे हम एंड राइन करके लिख्या हम गाएंगा उसको फोकस किजिएगा विमेन इंपावर्मेंट रेफर्स तुद प्रोसेस और ग्रांटिंग विमेन दपावर इसका मतलब यह कि एक प्रोसेस है जो विमेन को ग्रांटी देता है और अटों को या लीडिज को जो है ग्रांटी देता है उसको इंपावर्म करने का पावर ऑच्रीटी पावर ऑच्रीटी टू पाटिसिपेट फुली डिसीजन मेकिंग प्रोसेस और पावर कहां से मिलता है दिसीजन मेकिंग जो ऑथरीटी होता है उस ऑथरीटी में अगर कोई सामील होता है वहां से आपको पावर मिलता है तु है अपने लाइप को या किसी और के भी लाइप को जो है यानि कि जीवन को एक तरह से कंट्रोल करने का उसमें यह आ जाता है इक कम पासिस बेरियस एस और यह हर अश्वैक्ट में होता है जैने सी प्रकावrme करना कि ट्रेंकि पर्वार्म शेश वेस एक अदड़ म क्या नोड़ और खुर चलते हैं वेश्परियर तो यह आपका इंट्रों इतना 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 इसके बाद में आता है पॉलिटिकली पॉलिटिकली इंपावरिंग वीमें इंवल्ब्स इंसुरिंग देयर रिपर्जेंटेशन इन गवर्न गवर्नेंस इस्ट्रॉक्टर्स एंड डिसीजन मेकिंग बडीज देखिए सबसे जो सकते हैं जो गवर्नेंस में जो लेडिदी जो सब्सकरण करता है UP कि उसमें आपका डि दिल केंवें चीलिए एक एक लाइटियो उसमें डिसीजिजन वेकिंग बडिज में जो है उनका इन्वाल्मेंट होना चाहिए इसकोड़ लटीज नेक्स्ट है इकनमिकले इसकते हैं कि इंतेल्स प्रोवाइड़िंग में विद इकवल ऐसेस्टो रिसोर्सेश इंतेल्स प्र इंप्लॉएमेंट अगर ब데ब जो मिल में में इककर में इंप्लेयमेंट अगर मिलता है तब बिन्पसरक्राइब कंश्चरों दो अगर होता है एक लडगा और एक लड़की जब परने के लिए इसकूल चूछ किया जाता है तो अब थोड़ा सा भर पर हो गया लेकिन आस्थे 10 साल 15 साल कहले दोनों में एक डूरा से ज्यां कि दोनों में ब्रिस्क निनेशन हो मिलना चाहिए लेकिन हो गया इम््लोयेंटी हो गया सब कूछ क्या हो स्वाहीं सब स्वाही सब challenging gender norms and studio types that limit women's roles and potency in society personal empowerment focus on enhancing women's self-esteem Empowerment focuses on enhancing women's self-esteem, confidence and agency, to pursue their goals याधिक समाजिक तौर पर एक समाज में तोनों में ज्यादा फोजाता है डिस्क्रा दो 잡र हो जाता है औरर वेब चैलेंजिंग्गाय तरह से उनका जी से पर गोसिता तो मतलब एक स्टूडियो टाइप बना हुआ है पहले से धार्णा बना हुआ है कि इस तरह से यहां से यह नहीं करना है समाज में ऐसे नहीं करना है और जो में है उसका भी एक स्टूडियो टाइप बना हुआ है कि हम बहुत सब्सक्राइब कर दिया गया है कि इसको जो है इसके आगे नहीं जाना है एक अपोजी अगर आप देखते हैं इसके लिए में के लिए वो जो रॉल है वो अलग हो चुका है पोटेंशियल इन सोसाइटी पॉर्सनल इंपॉर्मेंट फोकसेश और इनहेंसिंग निमेंस से टिस्टिंग कॉंपिदेंस एंड एजनसी तो कॉर्सिव घर गोल्स अब देखिए जो यह जो नॉर्म्स है ना यह जो नियम कानून है तरह से कर सकते हैं यह लेडीज के लिए आपको उसमें नहीं जगा पाता है इससे क्या होता है कि लिए नहीं हो पाता है नहीं हो पाता है यह जग दोनों को समान मत्रा में सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपना कॉन्फिदेंस और सारा गोल्स पाते हैं और सारा गोल्स अचीव करते हैं जितना सारा गोल्स अगे यह है आपको क्या कर दो सकते हैं एक सब्सक्राइबन एकियुक्त लडिह उसे अव्मिन इसके आपको सब्सक्राइब अब आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है और वह कहां से आगा वीमन को इंपावर करने से नहीं आगा अगेट इस टू एड़ांस्मेंट आप सोसाइटीज इसको बढ़िया से कर लेना है क्योंकि एक्जाम में आपको यह आ सकता है और इसको अच्छे से कर लिए और इसको आप यह इसको लिख लीजेगा अपने नोटबुक पे और वहां से जो इसको प्रैक्टिस कर लिए एक से दुबार प्रैक्टिस कर लिजेगा आपके दिमांग में यह सारा जीज जो है आ जाएगा और वही चीज़ है पहले इंट्रो लिखना है फिर बड़ी पार्ट लिखना है और यह देखे जैसे लिख लिखेगा आपको ज्यादा बेनेफिट करेगा ठीक है थैंक्यू